Jeevan Jallosh में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस video में नासिक के प्रमुख दर्शनीय स्थलों के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। इस video को अंत तक देखने से नासिक त्रंबकेश्वर यात्रा की योजना बनाने में आपको बहुत ही सहायक सिद्ध होगा। पिछले video में मैंने त्रबकेश्वर यात्रा की जानकारी दी थी। अगर आपने त्रबकेश्वर यात्रा का video नहीं देखा है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है। नासिक शहर के बारे में थोड़ा सा बता दूं, नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ अति प्राचीन शहर है। नासिक का महत्व इसलिए है कि भगवान श्री राम ने वनवास के समय माता सीता और लक्ष्मण जी के साथ अधिकांश समय नासिक में व्यतीत किया था। पंचवटी के दर्शनीय स्थल। नासिक में सबसे पहले आपको पंचवटी पहुंचना होगा। पंचवटी पहुंचने के लिए नासिक रोड रेलवे स्टेशन या ओल्ड सीबीएस से ऑटो या सिटी बस मिल जाती है। सुंदर नारायण मंदिर। पंचवटी जाते वक्त सबसे पहले सुंदर नारायण मंदिर लगता है। यह मंदिर अहिल्याबाई होलकर बीच के किनारे स्थित है। इस मंदिर का निर्माण गंगाधर यशवंत चंद्रचूड़ ने 1756 में किया था। इसमें भगवान श्री विष्णु की सुंदर मूर्ति है। पंचवटी। पंचवटी गोदावरी नदी के किनारे स्थित विख्यात धार्मिक तीर्थ स्थान है। त्रेता युग में लक्ष्मण व सीता सहित श्री राम जी ने वनवास का कुछ समय यहाँ बिताया था। इस जगह राम, सीता और लक्ष्मण जी को समर्पित कई मंदिर हैं। पवित्र गोदावरी नदी में डुबकी लगाना शुभ माना जाता है। यहाँ बहुत सारे घाट बने हुए हैं। रामकुंड। नासिक का सबसे प्रसिद्ध और पवित्र स्थल गोदावरी नदी में बना रामकुंड है। यही वो कुंड है जिसमें वनवास के समय राम स्नान किया करते थे। इसमें स्नान करने के लिए साल भर बहुत सारे श्रद्धालु आते हैं। अस्थि विसर्जन के लिए यह कुंड एक पवित्र स्थान माना जाता है। महात्मा गांधी की अस्थियां भी इसी रामकुंड में विसर्जित की गई थी। यहाँ 12 साल में एक बार कुंभ मेला भी लगता है। यहाँ लगने वाले कुंभ के मेले में हजारों श्रद्धालु स्नान करने आते हैं। इसी जगह लक्ष्मण कुंड भी है। कपालेश्वर मंदिर। कपालेश्वर मंदिर रामकुंड से थोड़ी दूर पर स्थित है। 50 सीढ़ियां ऊपर चढ़ने के बाद कपालेश्वर शिव मंदिर है। ऐसी मान्यता है कि यहाँ शिव जी के हाथ में चिपका ब्रह्मा जी का शीर गोदावरी नदी में स्नान करने से दूर हुआ था। नारो शंकर मंदिर। रामकुंड से 5 मिनट की दूरी पर गोदावरी तट पर नारो शंकर मंदिर है। इसे रामेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। यह शिव मंदिर है। यह मंदिर 1747 में सरदार नारो शंकर द्वारा बनवाया गया था। मंदिर में एक बड़ी घंटी लगी हुई है। इसे नारो शंकर की घंटा के नाम से जाना जाता है। चिमाजी अप्पा एक सरदार थे। उन्होंने अंग्रेजों से वसई किला जीत लिया था। वहां से उन्होंने यह घंटा लाकर इस मंदिर में लगवा दी। देवी माता मंदिर। नारो शंकर के मंदिर को लगकर ही सती माता का इक्यावन शक्तिपीठ में से एक शक्तिपीठ है। सती माता का छोटा सा मंदिर है। यहाँ माता के होठों का निचला हिस्सा गिरा था। नासिक के लोग इस देवी माता को श्री सांडव्यावरची देवी कहते हैं। कालाराम मंदिर। नारो शंकर मंदिर से 300 मीटर की दूरी पर नासिक का सबसे प्रसिद्ध कालाराम मंदिर स्थित है।
ये मंदिर पेशवाओं ने बनवाया था। कालाराम मंदिर का निर्माण नागर शैली में कराया गया है। इस मंदिर की वास्तुकला त्र्यंबकेश्वर मंदिर के समान है। मंदिर में विराजित प्रभु श्री राम की मूर्ति भी काले पाषाण से बनी हुई है, इसलिए इसे कालाराम कहा जाता है। श्री राम जी के साथ ही यहाँ सीता माता और लक्ष्मण जी की भी आकर्षक प्रतिमाएं विराजमान है। कालाराम मंदिर जाते वक्त बीच रास्ते में गोरे राम मंदिर भी पड़ता है। सीता गुफा। कालाराम मंदिर से 100 मीटर की दूरी पर सीता गुफा स्थित है। इस गुफा में प्रवेश करने के लिए संकरी सीढ़ियों से गुजरना पड़ता है। इस गुफा में श्री राम, सीता माता और श्री लक्ष्मण जी की मूर्तियां बनी है। कहते हैं यही वह जगह है जहां से रावण ने सीता का अपहरण किया था। तपोवन। तपोवन पंचवटी से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। वनवास के समय इसी जगह से श्री राम और लक्ष्मण जी फल एकत्रित किया करते थे। इसी जगह पर लक्ष्मण जी ने शूर्पणखा की नाक काटी थी। यहाँ कपिला नदी का गोदावरी नदी में संगम होता है। ऐसी मान्यता है कि महर्षि गौतम की यह तपस्या स्थली है। पंचवटी और पंचवटी के नजदीक के दर्शनीय स्थल पूरे हो चुके हैं। नासिक के दूसरे दर्शनीय स्थलों के बारे में जानकारी देता हूँ। भक्ति धाम। भक्तिधाम सीबीएस बस स्टैंड से दो किलोमीटर की दूरी पर दिंडोरी नाका के पास स्थित है। यह स्थान मंदिर परिसर में बने विभिन्न मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है और सभी धार्मिक अनुष्ठानों और पूजाओं को भक्ति धाम में किया जाता है। नवशा गणपति। नवशा गणपति नासिक शहर से लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर गंगापुर रोड पर स्थित है। यह मंदिर भगवान गणेश जी को समर्पित है। यह मंदिर लगभग 400 वर्ष पुराना है। नौशा का मतलब है मन की मुराद पूरी करने वाला। यह गोदावरी नदी के तट पर बना हुआ है। सोमेश्वर मंदिर। नवशा गणपति से आगे दो किलोमीटर की दूरी पर सोमेश्वर मंदिर स्थित है। सोमेश्वर मंदिर नासिक में स्थित सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। इस मंदिर में महादेव सोमेश्वर की प्रतिमा स्थापित है। यह मंदिर गोदावरी नदी के तट पर बना है। यहाँ नौका विहार का आनंद उठाया जा सकता है। वेद मंदिर। वेद मंदिर नासिक त्र्यंबकेश्वर रोड पर स्थित है। ओल्ड सीबीएस से वेद मंदिर की दूरी दो किलोमीटर है। यह मंदिर वेदों, पुराणों और संपूर्ण भारतीय संस्कृति के बारे में ज्ञान प्रदान करता है। इस मंदिर में भगवान राम, लक्ष्मण और देवी सीता की मूर्तियां स्थापित है। कालिका देवी मंदिर। कालिका माता मंदिर ओल्ड सीबीएस से एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। कालिका माता नासिक की ग्राम देवता कहलाई जाती है। यह मंदिर माँ दुर्गा को समर्पित है। मुक्तिधाम। मुक्तिधाम मंदिर नासिक रोड रेलवे स्टेशन से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मंदिर का परिसर संगमरमर से बना है। यह मंदिर हिंदू धर्म से संबंधित लगभग सभी महत्वपूर्ण देवी देवताओं के चित्रों और देवताओं की मूर्तियों को प्रदर्शित करता है।
नासिक शहर के आसपास के दर्शनीय स्थल। पांडव गुफा। नासिक सीबीएस से पांडव गुफाएं सात किलोमीटर की दूरी पर नासिक मुंबई हाईवे पर स्थित है। इन गुफाओं तक पहुंचने के लिए पत्थर की सीढ़ियां चढ़कर जाना पड़ता है। यहाँ पहाड़ी पर 24 गुफाएं बनी है। इसमें बौद्ध और जैन गुफा शामिल है। पांडव गुफा के पास ही फाल्के स्मारक और बौद्ध स्मारक बना है। जैन मंदिर नासिक सीबीएस से 15 किलोमीटर की दूरी पर नासिक मुंबई हाईवे पर पांडव गुफा से आगे स्थित है। यह नासिक के आसपास के सबसे बड़े जैन मंदिरों में से एक है। मंदिर एक सुंदर वास्तुकला शैली प्रदर्शित करता है। सप्तशृंगी मंदिर। सप्तशृंगी मंदिर नासिक शहर से तकरीबन 60 किलोमीटर की दूरी पर 4800 फुट की ऊंचाई वाले पहाड़ी पर स्थित है। ओल्ड सीबीएस से यहाँ जाने के लिए बस मिल जाती है। सप्तशृंगी माता को अर्ध शक्तिपीठ के रूप में भी पूजा जाता है। गर्भगृह में माता की आठ फुट ऊंची प्रतिमा की अठारह भुजाएं हैं। देवी माता के सभी हाथों में शस्त्र लिए हुए हैं। नासिक के सभी प्रमुख दर्शनीय स्थलों के बारे में मैं बता चुका हूँ। आगे और मिलेंगे नए सफर में। दोस्तों, आपको video अच्छा लगा तो लाइक अवश्य करें, कमेंट जरूर करें। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना न भूलें।